Hello guys welcome to another video और आज की वीडियो में गाइस मैं आपको दूंगा SURVIVOR MODE की थोड़ी टिप्स। और सबसे पहले तो यार एक big shout out to Suhas personal. I hope मैं सही नाम ले रहा हूँ क्योंकि मैं इन चीज़ों में ज़्यादा अच्छा नहीं हूँ, और इन्होंने ही मुझे ये आइडिया सजेस्ट किया था। तो SURVIVOR MODE के अंदर गाइज आपके साथ कभी ना कभी तो ऐसा जरूर हुआ होगा कि आप बैटल खेल रहे होंगे और चौथे या पांचवें मैच के अंदर अपोनेंट में ट्रिमर आ जाता है और जो आपका सबसे अच्छा पॉइंट मल्टीप्लायर करने वाला कैरेक्टर होता है वो उसे ही बाहर बुलाता है और स्टन करके मार देता है और आपके पॉइंट्स की ऐसी की तैसी हो जाती है, जिसके कारण आप गुस्से से आंख बबूला हो जाते हो। तो ऐसे बहुत सारे कैरेक्टर्स है गाइस जो SURVIVOR MODE के अंदर बहुत ही ज्यादा अनोइंग है। तो आज गाइस मैं आपको उन्हीं कैरेक्टर्स से बचने की ट्रिक आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले गाइस हम लोग बात कर लेते हैं कि आप लोग आफ्टर शॉक ट्रिमर से कैसे बच सकते हैं। तो ट्रिमर से बचना गाइस इतना ज्यादा हार्ड नहीं है। आपको सबसे पहले जाना है टैलेंट्स के अंदर और टैलेंट्स में डिफेंस के अंदर आपको हॉक स्टैंस को मैक्स आउट करना है, जिससे आपको मिलता है ट्वेंटी परसेंट रेसिस्टेंस। और यहाँ पे एक और टैलेंट है गाइस जो आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल है, रेड ड्रैगन ट्रेनिंग। अगर आप इसे मैक्स आउट कर लेते हैं तो आपको मिलता है ट्वेंटी परसेंट रेसिस्टेंस, तो टोटल हो गए फोर्टी परसेंट रेसिस्टेंस। और अगर आपको ईस्टर्न रेसिस्टेंस इक्विपमेंट लगाते हैं तो और twenty to thirty percent resistance मिल जाता है, तो total sixty to seventy percent resistance मिल जाता है। अब देखो गाइस, इस बात की तो गारंटी नहीं है कि स्टन नहीं होने से आप बच ही जाएंगे। ऐसा हो सकता है कि स्टन नहीं होने के बाद भी आप मर सकते हैं क्योंकि आपके कैरेक्टर का हेल्थ बहुत ही ज़्यादा कम होगा। लेकिन स्पेशल अटैक्स करने के बाद आपके बचने के चांसेस थोड़े बहुत हो जाते हैं। और आप चाहे तो रेवेनेंट और बोन शील्ड को भी मैक्स आउट कर सकते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है SURVIVOR MODE के लिए। अगर आप ये सब करते हैं गाइज और एक दो रेसिस्टेंस इक्विपमेंट डाल देते हैं अपने कैरेक्टर के ऊपर, तो ट्रिमर से बचने के चांसेस आपके लिए थोड़े से इंक्रीज हो जाते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं गाइज कॉम्बाट कप सोनिया ब्लेड की। तो टू बी ऑनेस्ट गाइज मैंने सब कुछ ट्राई कर लिया, लेकिन कॉम्बाट कप सोनिया ब्लेड को हम काउंटर नहीं कर पा रहे हैं। तो पहले मैंने सोचा ना गाइज कि जैसे ही combat cup Sonya Blade tag in करेगी ना, तो हम किसी और कैरेक्टर के ऊपर क्लिक कर देंगे, जिससे क्या होगा कि जैसे ही कॉम्बाट कप सोनिया ब्लेड आएगी तो मेरा वो कैरेक्टर फील्ड में आ जाएगा जिससे मैं क्लिक करता हूँ। लेकिन ऐसा नहीं होता है, रैंडमली कोई भी कैरेक्टर आ जाता है और नाइन्टी परसेंट केसेस में जो मेरा वीक कैरेक्टर होता है वही आता है। फिर मुझे लगा कि मुझे शायद दूसरे नंबर पे अपने स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर को रखना चाहिए और जो मेरा वीक कैरेक्टर है उसे मुझे तीसरे नंबर पे रखना चाहिए। तो इससे भी बात नहीं बनी। तो मैंने सब कुछ ट्राई करके देख लिया गाइस, लेकिन मैं कॉम्बाट कप सोनिया ब्लेड को काउंटर नहीं कर पा रहा हूँ। तो कॉम्बाट कप सोनिया ब्लेड के लिए गाइस मेरे पास कोई भी आइडिया नहीं है। तो अब हम लोग चलते हैं गाइस अपने अगले कैरेक्टर के ऊपर, और वो कैरेक्टर है Triborg sub zero, one of the most annoying character. तो ये कैरेक्टर गाइस आपको जमाता है, आपके ऊपर फ्रॉस्ट बाइट अप्लाई करता है, और इससे बचने का भी गाइस वही तरीका है जो मैंने आपको पहले बताया था, और वो है रेसिस्टेंस। आपको रेसिस्टेंस वाले इक्विपमेंट अपने कैरेक्टर के ऊपर डालने होंगे, जिससे आप फ्रॉस्ट बाइट से बच सकते हैं या चांसेस थोड़े से इंक्रीज हो जाते हैं बचने के। इसके बाद गाइस हम लोग उस कैरेक्टर की बात कर लेते हैं जो मैच स्टार्ट होने के बाद ही आपको मार सकता है, और वो कैरेक्टर है साहो खान। कहाँ गया यार, यहीं पे तो था, हाँ ये रहा। तो साहो खान के बारे में गाइस आपको पता है कि जैसे ही साहो खान बैटल स्टार्ट करता है या बैटल स्टार्ट होता है तो साहो खान आपके ऊपर X RAY करता है और आप डेड हो जाते हो। तो ऐसे कैरेक्टर्स से बचने के लिए गाइज आप एक दो इक्विपमेंट्स को यूज कर सकते हैं जो काफी ज्यादा यूजफुल है, और ये इक्विपमेंट्स आपको मिलते हैं faction war store के अंदर। और पहला इक्विपमेंट है डिवास्टेटर।
तो डिवास्टेटर करता क्या है? ये आपके अपोनेंट के पावर को स्टील कर लेता है। हालांकि फ्यूजन जीरो पे चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं, लेकिन अगर इससे आप यूज़ करते हैं तो आपको हेल्प मिलती है। इसके बाद ब्लेज लाइफ फोर्स को भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ब्लेज लाइफ फोर्स को मैक्स आउट करने के बाद ही आप पावर ड्रेन कर सकते हैं अपोनेंट का। लेकिन इसे मैक्स आउट करने के बाद इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि अपोनेंट का पावर ड्रेन होगा। लेकिन इसे मैक्स आउट करने के लिए आपको 400 ब्लड रूबीज की जरूरत है, तो इसे मैक्स आउट करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो मेरे हिसाब से गाइज आपको डिवास्टेटर के पीछे जाना चाहिए, क्योंकि डिवास्टेटर फ्यूजन जीरो पे भी आपको थर्टी या फोर्टी परसेंट चांस देता है अपोनेंट का पावर स्टील करने का। तो गाइज अब हम उस कैरेक्टर की बात करते हैं जो बैटल स्टार्ट होने से ही आपको मार सकता है, बिल्कुल शाह खान की तरह, और वो है सर्कल ऑफ शैडो लू कैंग। तो इसके बारे में गाइज सबको पता है कि बैटल स्टार्ट होने के बाद ये आपको स्टन कर देता है। तो इसके लिए भी गाइज आपको वही करना होगा जो मैंने आपको ट्रिमर के लिए करने के लिए बताया था। सबसे पहले तो टैलेंट्स के अंदर उन दो टैलेंट्स को आप मैक्स आउट कर लेना और उसके बाद कुछ स्टन रेसिस्टेंस इक्विपमेंट डाल देना। तो I think guys मैंने आपको उन सारे कैरेक्टर्स के बारे में बता दिया जो SURVIVOR MODE के अंदर आपको प्रॉब्लम दे सकते हैं। एक्चुअली और भी बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, जैसे क्लासिक स्कॉर्पियन हो गया, एम के इलेवन जेड हो गई या रेवेनेंस मिलीना हो गई। तो इन कैरेक्टर्स का कुछ किया नहीं जा सकता। और क्लासिक स्कॉर्पियन एक्चुअली इतना ज़्यादा डेडली नहीं है आपके लिए, लेकिन एम के इलेवन जेड और रेवेनेंस मिलीना काफ़ी ज़्यादा डेडली है। तो मिलीना के लिए तो आपको वही स्टन रेसिस्टेंस इक्विपमेंट को यूज़ करना होगा और एम के इलेवन जेड का कुछ नहीं किया जा सकता, और शायद स्ट्राइक फोर्स स्कॉर्पियन का भी कुछ किया नहीं जा सकता। हाँ, लेकिन आप चाहे तो पावर ड्रेन कैरेक्टर को यूज़ कर सकते हैं, उससे आप स्ट्राइक फोर्स स्कॉर्पियन को एस पी टू यूज़ करने मत दीजिएगा। तो I think guys मैंने ऑलमोस्ट सारे कैरेक्टर्स के बारे में बता दिया। हाँ, लगभग सारे कैरेक्टर्स के बारे में मैं बता चुका हूँ, और शायद कुछ कैरेक्टर्स हो सकते हैं लेकिन अभी मेरे माइंड में नहीं आ रहा है। एक सेकेंड, हम कॉम्बाट कप जॉनी केज के बारे में कैसे भूल सकते हैं? तो गाइज आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब भी आप कॉम्बाट कप जॉनी केज के साथ फाइट करते हैं तो आप टैग आउट मत कीजिएगा, नहीं तो जॉनी केज आपको स्टन कर देगा। वैसे चांसेस ओनली फिफ्टी परसेंट है, लेकिन गेम का कोई भरोसा नहीं है, तो टैग आउट मत कीजिएगा। तो I hope guys ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। तो आज की वीडियो को गाइज मैं यहीं पे एंड करता हूँ और फिर आपसे मिलता हूँ किसी नई वीडियो के साथ।